सबसे पहले आप सभी को मेरा प्यार धा नमस्ते मेरा नाम है सालो नेगी देभू उत्रा खंड के इन खूप सुरल पहाडों से आप सभी का स्वागत करती हूँ अपनी एक और नए वीडियो में दोस्तों आभी सुबह के आठ बस्ते हैं और आज कम मौसम मैं आपको दिखाओं तो अच्छी सी धूप लगी हुई है सुहावना सा मौसम हो रखा है तो दोस्तों अभी मैं जा रही हूँ मार्केट और अभी अपने गाउजाने के पैदल रास्ते में हूँ और यहाँ आपर देखे चाची इतनी बड़ी तोर की भारी ले जा रही है कल यहाँ पर लंगूर आ रखे थे तो लंगूरों ने पूरी तोर बरबाद कर दी थी सेलाचाची हाई आई आई तो दोस्तों आभी मैं मार्केट से आ गई हूँ और पैदल रास्ते से अभी घर जा रही हूँ और धूब काफी तेज हो रही है और आजकल रास्ते में बहुत ज़्यादा घास हो रही है कुमर वाली तो यहाँ पर थोड़ा पानी पीती हूँ तो आजकल सभी लोगों ने गोबर डाल दिया है खितों में और यहाँ पर जो तोर डाल थी वो पकने वाली थी और बंदरों ने पूरी बरबाद कर दी है तो सभी लोगों ने कच्ची डाल ही आर्ट ली है हमारे यहाँ ना लंगूरी ज़्यादा फसल बरबाद करते हैं और एक यहाँ रास्ते में बैठा हुआ है और यहाँ नीचे खेत में देखे लगे हुए हैं लंगूर डाल खाने पर और कुछ यह सामने चिड़के पेड़ पर बैठे हुए हैं तो अभी घर आ गई हूँ और अब जल्दी से भाद खाती हूँ भाद बना रखा है माने तो दोस्तों अभी सामके लगभग चार बच चुके हैं और अभी मैं आरकी हूँ अपने खेत में यहाँ पर माने एक कंड़ी घास की कातकी है तो इसको लेके जा रही हूँ मैं अभी गौसाला और साथ मैं दूसरी कंड़ी भी लेके जा रही हूँ जिस पर मैं अभी गौबर लेके आई हूँ तो बाकी अभी गौसाला चलती हूँ अभी डौला के खेतों में जाना है हमने गौबर डालने तो ऐसे खितों मैं भी रखा रहता है लोगुने को पर तो नजदिक होता है खितों में डालने के लिए तो अभी धूब भी अपने गाउ से सामने वाली पहाड़ी पर जा चुकी है और ये भी इन्दी भीस के लिए रखई हूई है खोले काने हैं तेर्टपो जिल के लिए के लिए को खोड़ी निरने दुम पाकtime अ धूना बीदी आ मेसे में भॉसさん ही खोगार Быगा what? के लिए हेलो और यहां पर इस मिर्च की क्यारी में खूप सारी हरी मिर्च लगी हुई है और यहां पर इस सगुड़े में धनिया लैसुन और राई हरी सबजी हो रखी है काफी बड़ी और यहां पर सामने पर संत्रे भी पकने वाले हैं तो दोस्तों अभी हमने गोबर डाल दिया खेत में और अब चलते हैं घर जलते हैं तो में पर संत्रे खेत में तो डहां जाले हैं जलते हैं जलते हैं अटे हैं श्चामन को लेते हैं मार, कान अवार तो अभी मैं फिर से लेके आ गई हूँ गोबर की कंडी खेत में और यहां पर जैरी जिम्मी के डर से बैठा हुआ है पेड़ पर है जैरी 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 जैल गोर जैल ओ ओ ओ ओ ओ ओ दोस्तों अभी घर आ गये हैं और अंधेरा भी हो चुका है तो अभी मैं यहां बाहर पर दोटियां बना रही हूँ तो आज की इस वीडियो को मैं यहीं पर एंड करती हूँ आए होप आपको यह वीडियो पसंद आए होगी पसंद आए है तो लाइक करें कॉमेंट करें शेर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें मैं मिलती हूँ आपको अपनी अगली नई वीडियो के साथ तब तक बने रही है मेरे चैनल पार जय देभू उत्राखंड करें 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 करना न देभू।